हेलो एवरीवन तो आज हम बना रहे हैं यहाँ पे इंस्टेंट खमन। एकदम मार्केट स्टाइल आपका ये खमन बनने वाला है। एक बार आप ये रेसिपी ट्राई करोगे तो सीरियसली आप लोग बोलोगे कि खमन बिल्कुल मार्केट स्टाइल ही है। इसे आप अपने Breakfast में, थोड़ा बच्चों के टिफ़िन में या कभी गेस्ट आते हैं, स्नैक्स में कैसे भी आप बना सकते हो। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ले लिया है मैंने बेसन, डेढ़ सौ ग्राम बेसन है करीब। इसको छान रही हूँ। छानना ज़रूरी है बेसन को क्योंकि गुठलियाँ रहती हैं। फिर बैटर जो है आपका खमन का लम्प फ्री बनना चाहिए, कोई भी लम्प्स उसके अंदर नहीं रहना चाहिए। गुठलियाँ होंगी तो जब हम बैटर बनाएँगे तो वो गुठलियाँ एज इट इज़ ही रह जाती हैं। तो और भी मैंने अपने चैनल पे रागी वाला खमन हो गया, इस तरह से रेसिपीज़ एक और डाली हुई है दो, तो वो आप जाके देख सकते हो। सूजी डाला है, थोड़ा सा citric acid, salt, थोड़ी सी sugar, पाउडर sugar भी यूज़ कर सकते हो। इन सब का जो इंग्रेडिएंट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएँगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है ताकि कलर अच्छा आए आपके। अगर आप कल, हल्दी पाउडर की जगह कलर यूज़ करना चाहते हो तो कलर यूज़ कर सकते हो, बट हल्दी से ही कलर अच्छा आ जाता है। सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। उसके बाद oil डाला है। oil कोई भी रिफाइंड या फ्लेवरलेस oil आपको लेना है, सरसों का या मूंगफली का इस तरह से oil नहीं लेना है। यहाँ पे डाल रही हूँ पानी। पानी थोड़ा थोड़ा डालना है क्योंकि कई बार बेसन पुराना होता है या इस तरह से होता है तो पानी ज़्यादा सोख कर लेता है। तो यहाँ पे मेरा करीब एक कप पानी लग चुका है। और खमन बनाते टाइम हमेशा ये ध्यान रखना, बेसन आपको हमेशा बारीक वाला ही लेना है। जैसे दो टाइप के बेसन आते हैं, बारीक और थोड़ा सा मोटा। लड्डुओं में थोड़ा मोटा यूज़ किया जाता है, यहाँ पे आपको बारीक बेसन ही का ही यूज़ करना है। अब ये बैटर को मैं अच्छे से तीन से चार मिनट प्रॉपरली अच्छे से चला रही हूँ ताकि आपका जो स्पॉन्ज है अच्छे से बने खमन का। तो इसको तीन से चार मिनट प्रॉपरली अच्छे से चलाना है बिस्कर की हेल्प से, बिल्कुल प्रॉपरली। इसको मैंने चला लिया है। अब इसको मैं कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दूँ, छोड़ देंगे। ये स्टेप ज़रूरी है, आपको करना ही करना है। पंद्रह मिनट के बाद मैं डालूँगी इसमें इनो। इनो डालने के बाद हमें इसे तुरंत मिक्स करना है। जैसे ही हम इनो डाल के इसे मिक्स करेंगे तो खमन जो है उसका टेक्सचर चेंज हो जाएगा, कलर चेंज हो जाएगा। खमन एकदम चिक, मतलब इसका बैटर है ना, चिकना चिकना सा लगेगा और उतना रनी नहीं लगेगा जितना पहले लग रहा था, क्योंकि खमन की कंसिस्टेंसी बहुत थिक नहीं थी और ना ही बहुत पतली। तो ये चेक आप वीडियो में देखते रहना कि किस तरह से कंसिस्टेंसी है, उस तरह से आपको कंसिस्टेंसी लेनी है। यहाँ पे मैंने अपना स्टीमर रेडी करके रखा है, टिन भी उसी के अंदर डाल के रखा हुआ है। सारा जो खमन का बैटर है उसके अंदर मैं डाल रही हूँ। तो आपको स्टीमर प्रॉपर आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, बड़ा बर्तन लेके उसके नीचे रिंग रख के और अपने बैटर उसके अंदर डाल दिया है टिन। सिक्स इंच का यहाँ पे मैंने टिन यूज़ किया है। इसको ढककर पकाएंगे दस मिनट के लिए मैंने तेज़ गैस पर, और उसके बाद आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाया है। तो आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि फ्लेम आपको शुरू में हाई रखनी है, उसके बाद लो रखनी है, मीडियम रखनी है, सॉरी। khamman बन के रेडी हो गया है हमारा स्टीम होके, मैंने इसे डीमोल्ड कर लिया है और एकदम सुपर सॉफ्ट स्पॉन्जी ये बन के तैयार हुआ है। इसके कर लेंगे पीसेस। आप चाहो तो पहले TADKA- लगा लो, फिर पीसेस कर लो, बट पीसेस करने के बाद जब TADKA- लगाते हैं ना, तड़के का जो sugar सिरप हम बनाएँगे वो डालेंगे तो अच्छे से हर एक पीस के अंदर वो sugar सिरप चला जाता है, तो आ, मतलब और ज़्यादा स्पॉन्जी लगता है और टेस्ट उसका उतना ही अच्छा लगता है। आप sugar सिरप नहीं बनाना चाहते हो, जैसे हम लोग पहले बचपन में खाया करते थे, इसके ऊपर चटनियाँ, कच्चे प्याज, टमाटर डाल के इस तरह से भी आप खा सकते हो, तो बहुत अच्छा लगता था उस तरह से भी। हरे धनिया की चटनी कच्चे प्याज टमाटर के साथ हम बचपन में अक्सर खाया करते थे। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं अभी sugar सिरप, उसके लिए ले लिया है oil. Oil को गर्म करने के बाद इसमें डाल रहे हैं हम mustard सीड्स या यानी कि राई। इसे थोड़ा सा चटकने देते हैं। राई जैसी हमारी चटकेगी थोड़ा सा तो इसमें डालेंगे पिंच ऑफ हींग, थोड़ा सा करी पत्ता। करी पत्ते से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, सांभर हो या khamman, इस तरह से कोई भी रेसिपी तो करी पत्ते से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। green chilli ले ली है, green chilli ऑप्शनल है। आ, थोड़ा सा अगर जैसे आपको कम तीखा पसंद है उस तरह से आप उसी हिसाब से green chilli ले सकते हो, कम या ज़्यादा। यहाँ पे मैंने डाल दिया है करीब एक cup भर के पानी और थोड़ी सी sugar और थोड़ा सा salt. इसको अच्छे से एक उबाली आने तक पकाएँगे और गैस को कर देंगे हम बंद। तब तक हमारा khamman भी ठंडा हो चुका होगा। पानी को एकदम गरम गरम हमें khamman के ऊपर नहीं डालना है, थोड़ा सा ल्यूकवार्म डालना है, एकदम ठंडा नहीं एकदम गर्म नहीं। बहुत ज़्यादा गर्म पानी डालेंगे तो khamman है ना आ, सौगी सौगी सा हो जाएगा, मतलब टेक्सचर उतना अच्छा नहीं लगेगा उसका। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा गुनगुना पानी ले रही हूँ, ये चीज़ आपको ज़रूर से ध्यान रखनी है, पानी को गुनगुना ही रखना, एकदम उबलता हुआ नहीं डालना है। तो यहाँ पे मैंने चम्मच की हेल्प से पूरा धीरे धीरे पानी को इसके ऊपर डाल रही हूँ और पीसेस को भी थोड़ा सा टेढ़ा कर कर के इनके अंदर डाल रही हूँ ताकि अच्छे से सोक हो जाए। या फिर टिन में रहता है ना तो टिन में पीसेस कर लो वहीं पे कट लगा के और पूरा पानी एक साथ डाल दो तो ऑटोमेटिक वहाँ पे सारा चला जाएगा। अगर मैं अभी यहाँ पे पूरा इस तरह से डालूँगी तो वो प्लेट के साइड में आ जाएगा। इसके ऊपर गार्निशिंग कर रहे हैं थोड़ा सा हरे धनिए के साथ। आप इसे किसी सॉस के साथ, हरे धनिए की चटनी के साथ या ऐसे ही खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगता है। जाली देखिए इसकी कितनी सॉफ्ट है, एकदम मार्केट वाला टेस्ट जो है इस khamman का आता है। झटपट से बनता है और घर के सामान के साथ ही बनता है, कोई भी बहुत ज़्यादा ऐसे इंग्रेडिएंट नहीं है जो हमें लेने पड़े, सारे घर में अवेलेबल होते ही होते हैं ये सारी चीज़ें।
तो रेसिपी कैसी लगी गाइज़ आप लोगों को तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ट्राई करते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप अपना फीडबैक दीजिएगा। और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और आप अपने फैमिली, फ्रेंड, रिलेटिव्स के साथ भी चैनल का लिंक शेयर कर सकते हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you for watching.